नमस्कार, स्वागत है आपका chamatkari totke channel पर। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी harsingar के दिव्य टोटके। दोस्तों, harsingar का पौधा, जिसे कई लोग parijat के नाम से भी जानते हैं, यह एक दिव्य पौधा है जिसे हमारे हिंदू शास्त्रों के अनुसार काफी अधिक अहम माना गया है। इस पौधे के कुछ उपाय आपको आर्थिक लाभ देने के साथ ही आपकी शादी में आने वाली समस्याओं से भी छुटकारा दिला सकते हैं। harsingar के टोटके जीवन में आने वाली कई सारी समस्याओं का समाधान करते हैं। तो जानते हैं इसके कुछ टोटके। उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को क्लिक कर लें ताकि आपको नए अपडेट्स मिलते रहें। सबसे पहले दोस्तों, वास्तु दोष दूर करने के लिए अक्सर हमारे जीवन की अधिक से अधिक समस्याओं का कारण हमारे घर का वास्तु दोष होता है और ऐसी स्थिति में हम इतने समर्थ नहीं होते हैं कि घर का वास्तु ठीक कर सकें। इसीलिए अगर आप अपने घर का वास्तु ठीक करना चाहते हैं तो harsingar का पौधा घर के उत्तर दिशा या उत्तर पूर्व दिशा में लगा दें। इससे घर के सारे वास्तु दोष समाप्त हो जाते हैं, जिस वजह से उस घर में हमेशा समृद्धि, ऐश्वर्य और सुख शांति बनी रहती है। धन लाभ के लिए parijat के फूल के टोटके। यदि आपके घर में धन का आगमन कम होता है और व्यर्थ के कामों में पैसा ज्यादा खर्च होता है तो आप parijat के पांच फूल लेकर उन्हें अच्छी तरह से सुखा लें और एक पीले कपड़े में बांधकर तिजोरी में रख दें। यह टोटका आप मंगलवार के दिन आजमाएं। ऐसा करने से आपके घर में धन की वर्षा होगी। जल्दी शादी के लिए मंगलवार के दिन एक नारंगी कपड़े में parijat के सात फूलों के साथ हल्दी की गांठ बांधें और उसे घर के मंदिर में माता गौरी की तस्वीर के पास रखें। इसे आप ऐसे स्थान पर रखें जिसमें बाहर से आने वालों की नजर उस पर ना पड़े। इस उपाय के साथ साथ आप माता गौरी की नियमित पूजा भी कर सकते हैं। इस टोटके से बहुत जल्द ही शादी के योग बनने लगते हैं। यदि आपके घर में बिना वजह ही धन का खर्चा होता है और आपके ऊपर कर्जा रहता है तो इससे जल्दी मुक्ति पाने के लिए तो आप सबसे पहले parijat के पौधे की जड़ का एक छोटा सा टुकड़ा लें और इसे घर के पैसे वाले किसी भी स्थान पर रख दें। आप इसकी जड़ अपने पर्स में भी रख सकते हैं। इस उपाय से आपको जल्दी कर्ज से मुक्ति मिलेगी। परिवार के सदस्यों की लंबी आयु के लिए इसे करने के लिए सबसे पहले अपने घर में harsingar के पौधे की स्थापना करें और इसके पश्चात हर सोमवार इसके ग्यारह फूल सुबह नहाकर शुद्ध होकर तोड़ें और इसे अपने घर के अंदर पूर्व की दिशा में एक कटोरी के अंदर पानी भर ले और उसमें एक चुटकी हल्दी डालकर इस पौधे के फूल को रखें और दिन भर अपने कमरे में रहने दें। ऐसा हर सोमवार करने से घर के हर सदस्यों की आयु की रक्षा होती है और उसके ऊपर आने वाले बड़े से बड़े संकट भी टल जाते हैं। हर प्यार के रिश्ते में टकराव या मनमुटाव होते रहते हैं, पर कई बार प्रेमी प्रेमिका के बीच में झगड़ा इतने बढ़ जाते हैं कि रिश्ता टूट जाते हैं। अगर आप भी किसी से प्रेम करते हैं और आपका प्रेमी या प्रेमिका आपसे दूर चले गए हैं तो इस टोटके का इस्तेमाल करके आप उन्हें वापस ला सकते हैं। इस टोटके का इस्तेमाल स्त्री या पुरुष दोनों ही कर सकते हैं। इसका इस्तेमाल केवल गुरुवार के दिन ही करना है। गुरुवार की शाम सूर्यास्त होने के बाद harsingar के इक्यावन फूल और एक बांसुरी लेकर कृष्ण मंदिर जाएं और फूल और बांसुरी को श्री कृष्ण के चरणों पर अर्पित कर दें और उसके बाद श्री कृष्ण जी के सामने बैठकर ओम कृष्णाय नमः मंत्र का इक्यावन बार जाप करें। ऐसा लगातार तीन गुरुवार करने से रूठा हुआ प्यार भी वापस आपकी जिंदगी में आ जाता है और आपका प्यार भी श्री कृष्ण की कृपा से हमेशा सुरक्षित और खुशियों से भरा रहता है। बीमारियों से बचने के लिए यदि आप किसी मंगलवार के दिन हनुमान मंदिर के आसपास parijat का पौधा लगाते हैं और कम से कम ग्यारह मंगलवार उस पौधे को पानी देते हैं और उसकी सेवा करते हैं तो आपके घर में नकारात्मक ऊर्जा का वास नहीं होगा और बीमारियां भी घर से दूर रहेंगी। इससे आपको हनुमान जी की विशेष कृपा भी प्राप्त होती है, जिससे जीवन में आ रही सभी समस्याओं का हल हनुमान जी की कृपा से प्राप्त होता है। अच्छी नौकरी के लिए यदि आप नौकरी की तलाश में हैं और मेहनत करने के बाद भी सफलता नहीं मिल रही है तो मंगलवार के दिन harsingar के फूलों का गुच्छा लाल रंग के कपड़े में लपेटकर घर के मंदिर में माता लक्ष्मी की तस्वीर के पास रखें। इस उपाय से आपको जल्दी अच्छी नौकरी मिलेगी। परीक्षा में सफलता प्राप्त करने के लिए वैसे तो इस totke का इस्तेमाल लगातार 21 दिनों तक करने से ही लाभ प्राप्त होता है, पर आप चाहे तो इसे रोज कर सकते हैं। इसे करने के लिए थोड़ी मात्रा में harsingar के फूल लेकर आए और उसमें थोड़ी सी मात्रा में माता की पूजा करने वाला लाल सिंदूर मिलाकर अच्छे से पीस ले और उसमें थोड़ा गंगा जल मिला ले। अब हर रोज सुबह पूजा पाठ करने के बाद इसका तिलक माथे पर लगाएं। रोज इसका तिलक करने से हमारे मस्तिष्क की ऊर्जा में वृद्धि होती है और छात्रों की स्मरण शक्ति भी बढ़ती है। और आप कुछ ही दिनों में देखेंगे कि इस totke के असर से आपका पढ़ाई में मन लगने लगेगा और आपको परीक्षा में सफलता मिलने लगेगी। और अंत में है दोस्तों, अचानक धन प्राप्ति या लाभ के लिए अगर आपके घर में धन की काफी अधिक कमी है या फिर आप अचानक धन प्राप्त करना चाहते हैं तो इसे करने के लिए 21 parijat के फूलों को एक पीले कपड़े में रखें और इसके साथ एक फिटकरी और एक पीली हल्दी की गांठ रखकर इसकी पोटली बना ले और इस पोटली को वहां पर रखें जहां पर आप अपने घर का धन रखते हैं या अपनी तिजोरी पर रख दें। एक बात का विशेष ध्यान रखें कि इस पोटली को हर तीन महीने में एक बार बदल लें। ऐसा करने से आपके घर में धन की कभी भी कमी नहीं रहेगी। harsingar के इन उपायों से आप घर में सुख समृद्धि बनाए रख सकते हैं और जीवन में उन्नति कर सकते हैं। अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।